हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में अलीगढ़ मुस्लिम सिटी में वैसे स्टूडेंट जो सेशन 23, 24 में जो भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेना चाहते हैं, आज इस वीडियो में एप्लीकेशन form और एंट्रेंस एग्जाम्स के अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। उससे पहले थोड़ा मैं कोर्स रिमाइंड कर दूं। ऑलरेडी आपको पता ही है कि AMU से भी form रिलीज़ किया गया था, जो कि सिर्फ और सिर्फ क्लास फर्स्ट और सिक्स और नाइन को लेकर। इसके अलावा जैसे एलेवेंथ हो गया, एलेवेंथ में भी वो सारे कोर्स आ जाते हैं, चाहे वो आर्ट्स, ह्यूमैनिटीज़, कॉमर्स हो, इवन डिप्लोमा हो गया। इसके अलावा B A, B S C, U G के जितने भी कोर्स हैं या पी जी का, इन सभी के एप्लीकेशन form. मेरा मतलब ये है कि अलग अलग स्टूडेंट्स का स्पेसिफिक कोर्स को लेकर आता है कि इसका form कब आ रहा है। तो देखिए form सबका एक बार ही आता है। अब जैसे चाहे वो बी ए को हो, B S C, B L L B या बी टेक को, सबका एक बार ही form आएगा। लेकिन ये सवाल ज़रूर है कि form कब आएगा ये इस बारे में, तो उसको लेकर मैं आपको इन शॉर्ट में आइडिया दे दूँ। मैं बराबर टाइम टू टाइम आपको अपडेट करता रहता हूँ, तो अगेन फिर से आज भी। बाकी ये कि अगर वेबसाइट से आप अपडेटेड हैं तो आपको कोई भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा है कि अगर आपके फॉर्म्स आएंगे भी तो आपको वेबसाइट के थ्रू ही पता चलेंगे। कोई भी कहेगा आप इस बात पे ध्यान नहीं दीजिएगा, आप सिंपली इसके वेबसाइट पे बराबर विजिट क्या करेंगे। तो AMU का official website A M U exam controller dot com करके। इसके बाद जब इसके वेबसाइट पर आएंगे तो इस तरीके का आइकन दिखेगा जो मुझे दिख रहा है। अगर आपके फॉर्म्स भी आए रहेंगे तो अभी फ़िलहाल देखिए सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है application form for admission to AMU school available. तो उस टाइम आएगा आपके यूनिवर्सिटी का मेंशन होगा कि application form for university admission like U G, P G, B A, B C के नाम से होगा। बाकी है कि अभी के हिसाब से मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही जब स्कूल का form आया है तो बाकी स्टूडेंट्स का क्वेरी आ रहा है कि लाइक एलेवेंथ का form कब आएगा, बी ए का form कब आएगा, Bsc, Bcom या बीटेक या बाकी पीजी के जितने कोर्स हैं मतलब इनका form कब आएगा। तो उस form को लेकर मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे कि अभी सबसे पहले अभी तो आपका form आया नहीं है, आप जैसे तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल वैसे ही तैयारी करिए। लेकिन जैसे ही स्कूल का form आया है इससे एक आइडिया लगाया लिया जा सकता है। यहाँ पे एक आइडिया आप ले सकते हैं यही कि लाइक एलेवेंथ हो गया या फिर बाकी कोर्स के हो गए जो form, उनके कब आएंगे। उनके form आने का टाइम जल्दी, मतलब जल्दी उसका form भी आएगा हमारे हिसाब से। क्योंकि मैं आपको इन शॉर्ट में थोड़ा बताना चाह रहा हूँ, आपको पता है कि सीबीएसई या फिर इधर जितने भी बोर्ड एग्ज़ाम हैं वो मार्च में फ़ाइनल हो रहे हैं। तो होपफुली ऐसा हो सकता है जो बच्चे जून जुलाई का इंतज़ार कर रहे हैं कि जून जुलाई में उनका एग्ज़ाम्स होगा, बिल्कुल भी वो जून जुलाई पे मत जाएँ। मेरे हिसाब से ऐसा लग रहा है, ऐसा एक्सपेक्टेड मैं बता रहा हूँ कि आप, आपका जो एग्ज़ाम्स होने वाला है, चाहे वो एलेवेंथ के लिए हो, B A, B S C, B com, whatever जो भी कोर्स का देना चाहते हैं मार्च तक, तो ऐसा है कि एंड फरवरी या मार्च का मंथ ऐसा होगा जो AMU का एप्लीकेशन form आने का डेट होगा स्कूल के लिए। स्कूल में वो भी एलेवेंथ में आर्ट्स, आर्ट्स हो गया, साइंस हो गया, कॉमर्स हो गया, यानी ह्यूमैनिटीज़ हो गया। इसके अलावा आपके B A, B S C, B com, B L L B, B tech, इन सभी जितने भी कोर्स हैं इन सभी का, यानी कि यूनिवर्सिटी लेवल पे और स्कूल का इलेवेंथ का, इन सभी का form एंड ऑफ फेब्स या फिर मार्च का मंथ ऐसा होगा जिसमें form फिल करने का टाइम होगा। और एंट्रेंस एग्ज़ाम की बात करें तो मिड अप्रैल के बाद से आपके एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो सकते हैं, क्योंकि जब इन्होंने स्कूल का form पहले ही रेडी कर दिया, इसका मतलब है कि यूनिवर्सिटी के एडमिशन पे भी ये काम कर रहे हैं या उस पर भी एडमिशन होने का प्लानिंग चल रहा है।
अब form को लेकर इन शॉर्ट मैंने आपको आइडिया आइडिया दे दिया है कि form होगा एंड ऑफ फेब से मार्च का मंथ ऐसा हो सकता है कि आपके form आ जाए। हालांकि मैं आपको एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ, अगर ऐसा हुआ तो अच्छी बात है और ऑब्वियसली, पर यह कि आपको थोड़ा सा अपडेटेड रहना है। मैं आपको मैक्सिमम ये कहना चाहूँगा कि फरवरी से मार्च का जो मंथ ऐसा होता है जो form का मंथ होता है आने का, चाहे not only AMU, आप किसी भी यूनिवर्सिटी को उठा ले तो सभी का form वही मार्च के आसपास में ही आते हैं, तो इनका भी आप लेकर चले। और एग्ज़ाम्स की बात करें तो मिड, एक तो मैंने आपको मिड अप्रैल बता दिया, तो मिड अप्रैल वरना मई में तो 80% चांस है कि आपका एंट्रेंस होगा ही होगा। तो यही एक एक्सपेक्ट। बाकी जो स्टूडेंट्स जून जुलाई को एक, एक लेकर चल रहे हैं वो इस भरम में ना रहें, क्योंकि वो पिछले साल का सीन था और वो भी कोविड की वजह थी। इस बार वैसा कोई रीजन नहीं है पहला। दूसरा है कि इनको अपने एकेडमिक टाइम पे लाना है, तो form जो होगा पहले ही आएगा और एग्ज़ाम भी ऑन टाइम होगा, तभी इनके सेमेस्टर एग्ज़ाम जो है ऑन टाइम स्टार्ट हो पाएंगे। तो फॉर्म्स को लेकर मैंने बता दिया और एग्ज़ाम्स को लेकर ही बता दिया, यही कि form आपके मार्च के आसपास में और एग्ज़ाम्स जो होने वाले होंगे, जो भी आप अपने एंट्रेंस देने वाले होंगे, उनका एंट्रेंस जो होगा ठीक आपके मिड अप्रैल या मई में, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी किसी भी स्पेसिफिक कोर्स से रिलेटेड वीडियो चाहिए आप कमेंट करिएगा। एट the end मैं आपको इन्फॉर्म करते चलूँ, eleven science arts and commerce and diploma का जो भी स्टूडेंट तैयारी करना चाहते हैं, इसके अलावा BA हो गया और BLLB हो गया, इन दो में से इन इन सभी कोर्स के लिए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो Students Info के बिहाफ में ऑनलाइन कोचिंग चलाया जा रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी इन सारे कोर्स में हमारे स्टूडेंट सेलेक्टेड है AMU में, तो आप भी उसका पार्ट बन सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो और आने वाले जो भी form से रिलेटेड अगर आप अपडेट्स चाहते हैं तो इस चैनल को SCBRIBE करके रखिए, जैसी अपडेट्स आएगा आपको इन्फॉर्म कर दीजिएगा। Thank you.